Good morning study time only. Today is we are going to discuss environment section. तो environment सेक्शन के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। DAY 5 है STATIC QUIZ का, तो 5 दिन हो चुके हैं और हमने अलग-अलग सब्जेक्ट्स यहाँ पे उठाए हुए हैं। तो देखते हैं इस क्यूज़ के अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे mcq के फॉर्म में। काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज है, आपको लास्ट तक देखना है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके यहाँ पे क्लियर होंगे। आप लोगों ने, अ, जो चीज़ें पहले पढ़ के छोड़ दी होगी उस चीज़ का रिवीजन एक तरीके से आप मान सकते हैं कि 10 से 15 मिनट के अंदर आपकी बहुत सारी चीज़ रिवाइज हो जाएगी। तो इस तरीके से एक आदत बना लीजिए कि ये जो mcq वाला सेशन आ रहा है इसको ज़रूर से अटेंड करना है, फिर वो चाहे डेली current affairs का mcq हो या ईयरली current affairs का mcq हो, जो रात को डलता है, शाम को 7 से 8 के बीच में डलता है या सुबह ये डलता है, आ, तो इसको आपको अटेंड करना है। तो STATIC QUIZ हो गया, जो current affairs के क्यूज़ हो गए, जब अगर आप कंटिन्यूसली इसको, अ, सुनने लगेंगे, सारी चीज़ों को अटेम्प्ट करने लगेंगे, तो आपको पता चलेगा किस तरीके से चीज़ें आपकी यहाँ पे इन्हेंस हो रही है, इंक्रीज हो रही है। चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर मूव करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है, पहले सुनना है ध्यान से क्वेश्चन को, अटेम्प्ट करना है, पॉज करना है वीडियो को, आंसर देना है, इसके बाद ही आगे बढ़ना है। Which of the following ecological pyramid is are upright in pond ecosystem. देखिए पॉन्ड इकोसिस्टम के अंदर कौन सा इकोलॉजिकल पिरामिड अपराइट है, मतलब इस तरीके से आपको ये चीज़ बताना है। अब देखिए इकोलॉजिकल पिरामिड जो होते हैं इस, एक इस तरीके से होता है और एक इस तरीके से होता है। तो इसमें से क्या है, इसमें से इकोलॉजिकल पिरामिड कौन सा अपराइट है ये आपको बताना है। आ, ये वन है pyramid of number, pyramid of biomass और पिरामिड ऑफ एनर्जी। अगर आप लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है बायो का ये, आ, मतलब सेक्शन environment का, तो आप लोगों को अच्छे से ये चीज़ समझ में आ रही होगी। अगर नहीं पढ़ा हुआ है तो ज़रूर से जाइए, जो हमारा, अ, अ, 100 डेज़ का क्रैश कोर्स है उसके अंदर मैंने 15 डेज़ के अंदर यहाँ पे, अ, कवर क-, कवर किया गया है। यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं तो उसको ज़रूर से आप देखिएगा, सारी चीज़ें उसके अंदर मैंने बताई हुई हैं, क्लियर की गई हैं। इनमें से ऑप्शन बताना है, option A 3 only, option B 2 and 3, option C 2 only and option D 1 and 3। And the answer is option D, that means answer is 1 and 3 only. तो यहाँ पे पिरामिड ऑफ नंबर और पिरामिड ऑफ एनर्जी जो होता है अपराइट होता है, ना कि बायोमास। एक्सप्लेनेशन देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है pyramid of energy and the number is upright in the pond ecosystem. Pond ecosystem के अंदर एनर्जी और, अ, जो एक तरीके से नंबर होता है वो अपराइट होता है। Pyramid of biomass is inverted in aquatic ecosystem. Biomass जो होता है वो इन्वर्टेड रहता है, इस तरीके से रहता है। और, Because the biomass of the fisheries far exceed the biomass of phytoplankton. तो ये आपको अच्छे से याद रखना होगा। देखिए नंबर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो जो फाइटोप्लैंक्टन होते हैं वो बहुत ज़्यादा रहेंगे, वो नीचे आएंगे और फिर उसके ऊपर छोटे छोटे फिशेस पे, उसके ऊपर थोड़ा सा बड़े फिशेस, उस, उसके ऊपर थोड़ा सा और, और उसके ऊपर सबसे बड़े जो फिशेस वगैरह रहती है। तो ये इकोलॉजिकल पिरामिड कहते हैं इसको। समझ में आ गया? जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा रहेगी वो सबसे नीचे रहेगा बेस में, और जिसकी संख्या सबसे कम रहेगी वो सबसे ऊपर रहेगा। और ऊपर वाला हमेशा नीचे वाले को क्या करता है, खाता है, एक तरीके से उसको भोजन लेता है, एक तरीके से आहार ग्रहण करता है, कंज्यूम करता है। क्लियर हो गया? क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयरली इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। डेजर्टिफिकेशन टॉपिक अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो desertification refers to the expansion of existing deserts. क्या एग्जिस्टिंग, इसकी एक तरीके से डेफिनेशन पूछी जा रही है कि डेजर्टिफिकेशन का मतलब क्या होता है। तो डेजर्टिफिकेशन का मतलब यहाँ पे दिया है पहला statement, expansion of existing desert. क्या पहले से जो डेजर्ट है उसका एक्सपेंशन को हम डेजर्टिफिकेशन कहते हैं, या फिर second number desertification is cause primarily by human activity alone. क्या सिर्फ ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से होता है? तो ये आपको सोचना होगा कि ये होता है कि नहीं, इसको आपको अटेम्प्ट करना है। Third number, United Nation Convention to Combat Desertification is the only international legally binding framework set up to address the problem of desertification. तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है आपको बताना है, आपके पास कौन सा गलत है, सॉरी, इसमें से आपको ध्यान से ये चीज़ देखना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या दिया गया है, इनकरेक्ट पूछा गया है, तो कौन सा इनकरेक्ट है ये आपको बताना है। तो option A two only, option B one and two, option C three only and option D one two and three. Pause की वीडियो को और फटाफट इसका आंसर लिख लिए। हम आंसर की ओर चलते हैं। Answer is B, that mean one and two statement is the correct, sorry false statement, incorrect statement, and three one is the correct statement. तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि डेजर्टिफिकेशन क्या है एक तरीके से। Desertification is the degradation of land in the arid और सेमी एराइड और dry sub humid area. It is cause primarily by human activity. ये मेनली ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से होता है, प्राइमरली यहाँ पे बोला गया है, ना कि ओनली। याद रखना है आपको, सिर्फ ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से नहीं होता है, लेकिन हाँ ह्यूमन की एक्टिविटी एक प्राइमरी कॉज यहाँ पे करती है। क्लाइमेट की वेरिएशन की वजह से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। Desertification does not refers to expansion of existing जो है वो उस डेजर्ट को बढ़ना ही डेजर्टिफिकेशन नहीं होता है, ये आपको ध्यान से अच्छे से याद रखना है। It occurs because of dry land ecosystem कहीं अगर रहता है, अगर आप बहुत सारा पेड़ पौधे उस जगह से काट देते हैं, डिफॉरेस्टेशन कर देते हैं, once land and extremely vulnerable over exploited उस जगह को किया जाता है, तो ऐसी कंडीशन में ये डेजर्टिफिकेशन देखने को मिलता है। अब हम देखिए United Nation Convention of Combat Desertification की बात कर लेते हैं। ये एक बॉडी है यूएनसीसीडी की, मतलब यूनाइटेड नेशन की 1994 में स्टैब्लिश की गई थी।
Also the legally binding international agreement जो इसके अंदर हुए हुए हैं environment से रिलेटेड कि किस तरीके से सस्टेनेबल लैंड को मैनेज करना है। क्लियर हो गया? तो यही सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है। कहाँ ड्राई सब ह्यूमिड एरिया इसके अंदर पाया जाता है, ड्राई लैंड्स वगैरह, ये सारी चीज़ इसके अंदर बताई गया है, vulnerable ecosystem. Question number three देखते हैं हम यहाँ पे, arrange the following region that cause desertification in India in the ascending order. अब इसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। अब देखिए कभी-कभी क्या होता है, क्वेश्चन कितना ज़्यादा डीपली पूछ लिया गया है, थोड़ा सा इसके इसने क्या कर दिया असेंडिंग ऑर्डर में जो इसने पूछ लिया, ये थोड़ा सा इसको टफ, क्वेश्चन को टफ बना देता है। क्योंकि हमको जनरली अगर ये क्वेश्चन में पूछा जाता कि कौन-कौन से फैक्टर डिपेंड करते हैं तो शायद आप इसको सॉल्व कर ले जाते, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कौन सा फैक्टर कितने परसेंट, मतलब एक तरीके से कौन सा ज़्यादा इफेक्ट करता है कौन सा कम, तो थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है। इस तरीके से सवाल जो है UPSC पूछने लग गई है, इसलिए आपको इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। पहला wind erosion, wind, water erosion, vegetation degradation और सैलिनिटी। तो देखते हैं आंसर, यहाँ पे ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, A B C D three two four one, two three four one, one four three two, two three one four. अब हम चलते हैं आंसर की। Answer is C, that में फोर वन थ्री टू, पहले सैलिनिटी आएगा, फिर वन, विंड इरोजन आएगा, फिर वेजिटेशन डिग्रेडेशन और लास्ट में वाटर इरोजन आएगा। क्लियर। अब यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे पांचों अपने हमारे पास यहाँ पे दिए गए हैं। पहला है वाटर इरोजन, वाटर इरोजन से 10.98% होता है, पहला point. Wind erosion, wind erosion से कितना, असेंडिंग ऑर्डर में बोला था वहां पे, याद रखना है आपको, मतलब बढ़ते से, सॉरी घटते से बढ़ते क्रम में कौन सा सबसे ज्यादा, तो वाटर इरोजन की वजह से सबसे ज्यादा होता है, याद रखना है, तो इसको सबसे लास्ट में रखेंगे। विंड इरोजन की वजह से सब, मतलब उससे कम होता है six point, sorry five point five five percent. Human made settlements की वजह से zero point nine six nine percent, that में वन परसेंट से भी कम है। तो ह्यूमन सेटलमेंट कितना कम है ये आप देख सकते हैं। जनरली, क्लाइमेट इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। वेजिटेशन डिग्रेडेशन की वजह से eight point nine one percent और सैलिनिटी की वजह से यहाँ पे one point one two percent. Clear हो गया, ये बातें आपको याद रखनी है। आप चाहें तो इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं। और अदर्स यहाँ पे two point zero seven percent. Question number fourth की ओर मूव करते हैं। अब biomarker, biomarker is generally use as an indicator of, ये किसका इंडिकेटर है biomarker? Option A increase in the size of biome, option B biodiversity of an ecosystem, option C diseases in an organism, and option D phento phenotype and genotype of an microbe. तो इसमें से बताना है कौन सा आंसर सही है। पॉज कर लीजिए, फटाफट इसको अटेम्प्ट कीजिए, फिर आंसर हम बताते हैं। चलिए आंसर की ओर मूव करते हैं। आंसर है यहाँ पे हमारा सी, दैट में डिसीजेस इन एन ऑर्गेनिज्म।
तो ये छोटा सा सिंपल सा था कि बायोमार्कर का मतलब क्या होता है, क्योंकि इसे biomarker may be use to see how well body respond, किस तरीके से बॉडी रिस्पॉन्स करती है, रिस्पॉन्स करती है to treatment for a disease, diseases और कंडीशन, ऑल्सो कॉल्ड मॉलिक्यूलर मार्कर और सिग्नेचर मॉलिक्यूल्स भी इसे कहा जाता है। तो ये टर्म्स आपको याद रखने हैं। देखिए छोटी-छोटी आपको हर एक चीज़ नई सीखने को मिल रही होगी यहाँ पे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप चीज़ों को सीखते रहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है, तो आप चाहे तो रीड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 की ओर मूव करते हैं। Consider the following statement regarding the productivity of organism. जो ऑर्गेनिज्म की एक प्रोडक्टिविटी है उसके बारे में आपको बताना है। Primary productivity is defined as the rate of formation of new organic matter by the major consumer of an ecosystem. जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है उस चीज़ को डिफाइन किया गया है कि किस तरीके से डिफाइन होता है। तो rate of formation of new organic matter by a major consumer of an ecosystem, क्या ये प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है? Second, primary productivity depends on the plant species, uh, inhabited in a particular area, environmental factor and availability of nutrition and photosynthetic capacity of plants. तो ये आपको बताना है which of the following statement is correct. तो इसमें से कौन सा करेक्ट है? Option A 1 only, option B 2 only, option C both 1 and 2, and the option D neither 1 nor 2. Option B is the correct answer, that means second one is the correct answer. हम यहाँ पे एक्सप्लेनेशन पार्ट में चलते हैं। प्राइमरी प्रोडक्शन किसे कहा जाता है आपको समझना है। प्राइमरी प्रोडक्शन क्या होता है, डिफाइन किया गया है as the amount of biomass और organic matter produces per unit area over time period by a plants during photosynthesis. Suppose मैं यहाँ पे क्लियर अच्छे से समझाता हूँ आपको। ये कोई सा एरिया है, यहाँ पे, अ, बहुत सारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, यहाँ पे कुछ पेड़ लगे हुए हैं। अब जनरली आप लोगों ने देखा होगा कि अगर छोटे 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 ग्रास है, इससे सपोज इसको, इस लैंड को बिल्कुल छोड़ दिया जाए, इसके ऊपर कुछ ना किया जाए, यहाँ से ना कोई चल के जाए ना कुछ करे, बिल्कुल यहाँ पे सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ बंद हो जाए, क्या होगा, थोड़ी दिन में आपको घास देखने को मिलेंगे, खरपतवार, और फिर थोड़ी दिन में ये घास बड़ी बड़ी हो जाएँगी, फिर यहाँ पे कुछ आपको पेड़ पौधे बड़े बड़े होते हुए दिखेंगे, फिर वो पेड़ पौधे और बड़े हो जाएँगे, और इस तरीके से ये जो एरिया है वो जंगल का रूप ले लेगा। तो इस, इसी तरीके से हम कहते हैं इसको प्राइमरी प्रोडक्शन। मतलब यहाँ पे ये बताया जा रहा है प्राइमरी प्रोडक्शन का मतलब आपको समझना है कि डिफाइंड एज द बायोमास, कितना बायोमास और ऑर्गेनिक जो मैटर जो मैं बोल रहा हूँ प्रोड्यूस होता है per unit area, per unit area, एक यूनिट एरिया के अंदर कितने टाइम पीरियड में, over a time period by plants during photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस की वजह से वो क्या होगा, बढ़ेगा, चीज़ों को बढ़ेगा, तो उसकी वजह से कितना हो रहा है उसे प्राइमरी प्रोडक्शन कहते हैं। क्लियर हो गया पॉइंट? चलिए आगे चलते हैं। Primary production depends on the plants species inhabiting particular area, किस किस चीज़ में डिपेंड्स करता है, प्लांट्स स्पीसीज में, इन इनहेबिटिंग और पर्टिकुलर एरिया, किस कैसा एरिया है, क्या थोड़ा सा मार्शी लैंड है। अब ये सारी चीज़ें थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड्स है तो मैं यूज नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको जब मैं environment का सेक्शन पढ़ाना स्टार्ट करूँ तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैं आपके क्लियर करवाऊंगा धीरे धीरे। तो बस लेक्चर को शेयर करते रहिए और आप लोग पढ़ते रहिए इसको। It is also depends on a variety of environmental factor, availability of nutrition, photosynthesis capacity of the plant, therefore varies varies in a different type of ecosystem. तो हर टाइप ऑफ इकोसिस्टम में डिफर करता है कि सपोज वहाँ की सॉइल कितना है, न्यूट्रिशन कितना मिल रहा है, क्या चीज़ें उस वहाँ पे हो रही हैं, किस तरीके से धूप आ रही है, बहुत सारे फैक्टर जो है, पानी की अवेलेबिलिटी कितनी है, सारी चीज़ें इसके ऊपर डिपेंड करती है। तो ये सारी चीज़ें तो आप जानते ही होंगे, जनरल सी चीज़ें हैं। क्लियर हो गया। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 था हमारा और यहाँ पे हमने डिस्कस कर लिया हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो कैसा रहा डिस्कशन आप आपको कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से जरूर बताना है और बस इसको लेक्चर को शेयर जरूर करिए। देखिए काफ़ी लोग जो हैं, जो मुझे ऐसा समझ में आ रहा है ट्रेंड्स में अगर मैं देख रहा हूँ तो कुछ लोग जो हैं एक दिन ची-, चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, फिर दूसरे दिन नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो दूसरे दिन कर रहे हैं, तीसरे दिन नहीं कर रहे हैं। तो आपको कंटिन्यूटी करना है, तभी इस चीज़ का आपको फ़ायदा मिल पाएगा। एक बार आप कंटिन्यूटी करके देखिए, मेरी बात मान के देखिए, अ, एक महीने तक कम से कम इसको कंटिन्यू फॉलो कर दिए, फिर आपको समझ में आएगा कितनी अच्छी तरीके से आपकी प्रिपरेशन हो रही है। तो thank you very much for the discussion. Lecture को शेयर करते रहिए, हर एक जगह फैला दीजिए। Thank you very much for the discussion.